लास्ट वीडियो में आपने देखा था कि Cheque Bounce case file करने का क्या प्रोसीजर है और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं और कैसे आपने केस फाइल करना है, कितने दिन में उसको करना है और कैसे उस पर्सन को समन्स कराने हैं। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप एक्यूज्ड को जिसने चेक दिया है अगर उसको समन्स करा देते हैं और वो उस केस में नहीं पेश होता तो उस सिचुएशन में क्या प्रोसीजर रहता है। कंप्लीट प्रोसीजर मैं आपको बताऊंगा कि जब तक वो फाइल जो है वो केस जो आपने फाइल किया वो कंजाइन नहीं हो जाता, जब तक वो रिकॉर्ड रूम में नहीं चला जाता, अगर वो पेश नहीं होता है तो उस सिचुएशन में क्या प्रोसीजर रहता है, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको अभी बताऊंगा। सो फ्रेंड्स, अगर आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Cheque Bounce से रिलेटेड बहुत ही बढ़िया कंटेंट इस चैनल पे आने वाला है। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं एक बार आपको सम अप कर देता हूं कि समन्स किस तरीके से होते हैं। समन्स कई बार कोर्ट भी करवा देती है, कई बार आपको खुद भी करवाने होते हैं रजिस्टर पोस्ट के थ्रू, स्पीड पोस्ट के थ्रू, या फिर आप दस्ती भी करवा सकते हैं, या फिर उसको व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, या फिर मेल भी कर सकते हैं। अब आपने जो है उस पर्सन को समन्स करा दिए हैं, उस सर्विस का रिकॉर्ड भी आपने कोर्ट में लगा दिया है। अब कोर्ट में रिकॉर्ड लगाने के बाद अगर वो पर्सन उस अपीयरेंस पे नहीं आता तो अब क्या होगा? अब अगर आपने जो भी रिकॉर्ड लगाया उस बेस पे कोर्ट को ये लगता है कि उस पर्सन को जो है वो सम्मन हो चुके हैं और वो नहीं आया, तो उसमें क्या है कि उसके बेलेबल वारंट इशू कर दिए जाते हैं। अब सम्मन्स में और बेलेबल वारंट में क्या डिफरेंस है? सम्मन्स जो है वो आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं, या फिर जो है पोस्टमैन के थ्रू उनको भेजा जाता है। जो बेलेबल वारंट है, बेलेबल वारंट जो है वो पुलिस कांस्टेबल के थ्रू सर्व किए जाते हैं और उसमें वहां पर वो बॉन्ड भी लेके आता है पुलिस कांस्टेबल कि आपने नेक्स्ट डेट पे जो है अपीयर होना है इस कोर्ट में। अब जो है बेलेबल वारंट में भी उस एक्यूज पर्सन का राइट है कि वो कोर्ट में जाके जो है वो बेल ले सकता है। समन्स पे वो नहीं आया, उसके बेलेबल वारंट इशू हो गए हैं और अब बेलेबल वारंट होने के बाद भी उसके पास राइट है कि वो कोर्ट में जाके बेल ले सकता है, क्योंकि ये एक बेलेबल ऑफेंस है। सिर्फ इतना ही डिफरेंस है कि वो आपने समन खुद कराने हैं या फिर पोस्टमैन के थ्रू जाएंगे, और जो बेलेबल वारंट है वो पुलिस कांस्टेबल के थ्रू जाएंगे और वो उस एक्यूज से जो बॉन्ड है वो लेके जाएगा कि आपने नेक्स्ट डेट पे कोर्ट में पेश होना है। अब अगर वो बेलेबल वारंट पे भी पेश नहीं होता है कोर्ट में तो अब क्या होगा? अब अगर वो बेलेबल वारंट पे भी कोर्ट में पेश नहीं होता तो उसके नॉन बेलेबल वारंट जो है वो जारी कर दिए जाते हैं। अब बेलेबल वारंट और नॉन बेलेबल वारंट में क्या फ़र्क है? बेलेबल वारंट जो है वो पुलिस ऑफिसर वहाँ पे समन उसको करवा के आया था और उसके बॉन्ड जो लेके आया था। अब नॉन बेलेबल वारंट में भी पुलिस ऑफिसर ही उसके जो है वो वारंट लेके जाता है, लेकिन उसको अरेस्ट की पावर होती है, वो उसको अरेस्ट कर सकता है और कोर्ट में लेके आ सकता है। लेकिन नॉर्मली जो है वो पुलिस ऑफिशियल के द्वारा ये काम नहीं किया जाता। और नॉन बेलेबल वारंट में अगर उस पर्सन को कोर्ट में लेके आया जाता है तो उस सिचुएशन में भी क्या है कि कोर्ट का प्रेरोगेटिव है कि उस एक्यूज को बेल देनी है या फिर नहीं देनी, क्योंकि बेलेबल वारंट में तो उसके जो राइट है, लेकिन नॉन बेलेबल वारंट में ये कोर्ट का प्रेरोगेटिव है कि उसको बेल देनी है या फिर नहीं। अब अगर वो नॉन बेलेबल वारंट पर भी पेश नहीं होता तो अब क्या होगा? नॉन बेलेबल वारंट पर भी पेश नहीं होता तो उस सिचुएशन में उसके नॉन बेलेबल वारंट जो हैं वो थ्रू एसएसपी निकाल दिए जाते हैं। अब नॉन बेलेबल वारंट और non bailable warrant through SSP में क्या डिफरेंस है? नॉन बेलेबल वारंट में एक पुलिस कांस्टेबल वहाँ पर जाता था उसको अरेस्ट करने के लिए, जो कि पीओ एंड समन स्टाफ से होता है। लेकिन non bailable warrant through SSP में क्या होगा कि एसएसपी ऑफिस से एक पर्सन जाएगा उसको अरेस्ट करने, लेकिन हालांकि इस सिचुएशन में भी जो पुलिस ऑफिसर वहाँ पे जाता है तो उसको वो अरेस्ट नहीं करते हैं, क्योंकि एक बेलेबल ऑफेंस है तो इसको थोड़ा हल्के में लेते हैं। तो इस सिचुएशन में क्या होगा कि अगर वो non bailable warrant through SSP अगर उसके कर दिए जाते हैं तो अब भी वो अगर पेश होता है तो कोर्ट में, कोर्ट के पास ये पावर है कि उसको बेल दे या फिर ना दे, क्योंकि यहाँ पर नॉन बेलेबल वारंट है तो ये कोर्ट की पावर है। लेकिन कोर्ट जो है इसमें प्रोक्लामेशन इशू होने तक भी, भगोड़ा इशू होने तक भी नॉर्मली कोर्ट दे देती है, क्योंकि ये एक बेलेबल ऑफेंस है। अब अगर वो non bailable warrant through SSP के इशू होने पर भी अगर वो नहीं आता तो अब क्या होगा? अब उसकी प्रोक्लामेशन जो प्रोसीडिंग है वो इशू कर दी जाती है। प्रोक्लामेशन प्रोसीडिंग में क्या होता है कि प्रोक्लामेशन प्रोसीडिंग्स में उसको भगोड़ा करने के लिए प्रोसीडिंग्स जो हैं वो इशू कर दी जाती हैं। अब इसमें क्या होगा कि उसके जो भी प्रोक्लामेशन है वो चस्पा की जाती है, उसको पेस्ट किया जाता है, एक तो उसके एड्रेस पे और दूसरा कहीं पर जो भी पब्लिक प्लेस है, बस स्टैंड है, रेलवे स्टेशन है, वहाँ पे और कोर्ट के बाहर कि इस पर्सन को जो है वो भगोड़ा घोषित किया जा रहा है। और ये जो प्रोक्लामेशन है ये एग्जीक्यूट की जाती है पुलिस ऑफिशियल के द्वारा। कहाँ पे होगी वो मैंने आपको बताया, एक उसके एड्रेस पे और एक जो भी पब्लिक प्लेस है, बस स्टैंड या रेलवे स्टेशन पे, और एक कोर्ट के बाहर। अब अगर वो प्रोक्लामेशन इशू होने के बाद भी अगर कोर्ट में नहीं आता तो उसको पीओ डिक्लेयर कर दिया जाता है। अब इसमें क्या होगा कि कई बार जब भी उसको पीओ डिक्लेयर किया जाता है तो उस सिचुएशन में कोर्ट जो है वो खुद भी एक्शन ले लेती है, उस पर एक सेपरेट एक्शन शुरू हो जाता है, वो है 174 ए आईपीसी का। क्योंकि एक सेपरेट ऑफेंस है कि अगर कोई भी एक्यूज पीओ होने के बाद भी अगर कोर्ट में नहीं आता तो उस पर एक एफआईआर बन सकती है, वो है 174 ए आईपीसी की, उस पर सेपरेट से एक एफआईआर शुरू हो जाएगी। वो कोर्ट जो है कई बार खुद एक्शन ले लेती है, कई बार क्या होता है कि कंप्लेनेंट की एप्लीकेशन पे वो एक्शन लेती है, तो कंप्लेनेंट जो है वो भी कोर्ट में एप्लीकेशन दे सकता है और उस पर 174 ए की कार्रवाई शुरू करवा सकता है। इसके अलावा जो कंप्लेनेंट उसकी प्रॉपर्टी है उसको भी अटैच करवा सकता है। उसकी कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी है जो उसके नाम पे है या फिर इमूवेबल प्रॉपर्टी है तो उसको भी अटैच करवा सकता है। उसके लिस्ट ऑफ प्रॉपर्टी देनी है और रिकॉर्ड लगाना कि ये प्रॉपर्टी उसके नाम है, तो कोर्ट जो उसकी प्रॉपर्टी को अटैच कर लेगी। और अगर आप इनमें से कोई भी ऑप्शन चूज नहीं करते हैं, ना तो उसके खिलाफ 174 ए आईपीसी कार्रवाई करते हैं और ना ही उसकी कोई प्रॉपर्टी को अटैच करवाते हैं, तो उस सिचुएशन में सिर्फ आपको वेट करना होगा, क्योंकि उसको पीओ कर दिया गया है, प्रोक्लेम्ड जो ऑफेंडर है, प्रोक्लेम्ड जो पर्सन है वो उसको घोषित कर दिया गया है। तो उस सिचुएशन में सिर्फ आपने वेट करना है कि कब उसको अरेस्ट किया जाएगा और कब जो आपके केस की कार्रवाई शुरू की जाएगी, क्योंकि इस सिचुएशन में जो आपकी फाइल है उसको कंजाइंड कर दिया गया है रिकॉर्ड रूम में और जब भी उस पर्सन को अरेस्ट किया जाएगा तो दोबारा से आपका केस चल जाएगा। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपने जाना कि अगर एक्यूज्ड को सम्मन हो जाते हैं और सम्मन होने के बाद अगर वो केस में नहीं पेश होता तो उसके बाद उसके खिलाफ क्या-क्या स्टेप फॉलो किए जाते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे कि अगर उसको पीओ डिक्लेयर कर दिया जाता है कोर्ट में तो उसके बाद भी आप कैसे जो अपना पैसा उससे रिकवर कर सकते हैं अगर वो अरेस्ट नहीं होता है, या फिर क्या प्रोसीजर आपने फॉलो करने हैं कि उसको अरेस्ट करवाया जा सके और जो अपना पैसा है वो निकलवाया जा सके, या फिर कैसे उसकी प्रॉपर्टी को अटैच करवाया जा सके, वो सारे प्रोसीजर हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे कि अगर वो कोर्ट में नहीं आता तो भी आप अपना पैसा कैसे रिकवर कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि चेक से रिलेटेड बहुत ही बढ़िया कंटेंट इस चैनल पे आने वाला है। Thank you so much, bye bye.